Hello students, this this is ninth video of the chapter Economic Reforms. Economic Reforms की ये नाइन्थ वीडियो है और इसमें हम आज सीखेंगे five year plans post N E P nineteen ninety one. तो फाइव ईयर प्लान्स पिछले चैप्टर में भी मैं समझा चुका हूँ आपको, लेकिन यहाँ पर भी इनका कुछ हिंट दिया जा रहा है, ठीक है। पोस्ट में तो यहाँ पर देखिए एन ई पी क्यों कहा गया है, N E P national economic policy 1991, उसके बाद फाइव ईयर प्लान्स शुरू हुए थे। 12 five year plans have been launched by the planning commission. तो 12 फाइव ईयर प्लान जब प्लानिंग कमीशन के द्वारा लॉन्च हुआ, the final approval to any five year plan is given by National Development Council NDC. किसी भी प्लान के लिए फाइनल अप्रूवल एनडीसी के द्वारा दिया जाता है। अब यहाँ पर कुछ हिंट दिया है कि एर्थ फाइव ईयर प्लान कितना इंपॉर्टेंट था। एर्थ फाइव ईयर प्लान 1992 से 97 तक रहा, तो इसमें क्या-क्या जरूरी वर्क हुए। टाइम ऑफ 1989 टू 91 has of political chaos that caused economic instability in India. कुछ राजनीतिक उथल-पुथल थी जो किस वजह से थी, caused economic instability in India. तो इंडिया में जो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी थी उस वजह से एक पॉलिटिकल टर्बुलेंस रहा। एंड हेंस, और क्या था, no five year plan was implemented between 90 to 92, और 90 से 92 के बीच कोई भी फाइव ईयर प्लान इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया था। There were only annual plans, उस समय तक केवल एनुअल प्लान हुआ करते थे, एक वार्षिक प्लान हुआ करता था। In five year plan, plan was implemented. तो फाइव ईयर प्लान क्या होता है कि पूरा प्लान इम्प्लीमेंट होता है, ठीक है। नाइन्टी, ठीक, नेक्स्ट देखें 1991 इंडिया फेस्ड अ क्राइसिस। तो फाइव ईयर प्लान 91 में इंडिया ने बहुत बड़ा क्राइसिस फेस किया था इन फॉरेन एक्सचेंज, यानी फॉरेक्स रिजर्व में कहा, कहा जाता है इसको। तो फॉरेन एक्सचेंज के मामले में भारत ने बहुत बड़ा क्राइसिस फेस किया। Left with reserves of only about US dollar billion one, यानी कि केवल वन बिलियन यूएस डॉलर का रिजर्व ही रह गया था इंडिया के पास। दस अंडर प्रेशर, और इस तरह क्या था, बहुत प्रेशर में Bharat. The country took the risk of reforming the socialist economy. Bharat ने सोशलिस्ट इकोनॉमी को सुधार के लिए बहुत कदम उठाए थे। P V Narasimha Rao by the then prime minister of the Republic of India, उस समय तक पी वी नरसिम्हा राव इंडिया के प्राइम मिनिस्टर रहे थे। And head of Congress transformation and several incidents, head of Congress transformation, Congress के बदलाव के भी वो हेड थे।
And several incidents were affecting national security. बहुत सारे इंसिडेंट ऐसे रहे जिन्होंने नेशनल सिक्योरिटी को अफेक्ट किया, प्रभावित किया था। एट that time, उस समय तक Doctor Manmohan Singh launched India's free market reforms. Doctor Manmohan Singh ने भारत के लिए फ्री मार्केट सुधार शुरू कर दिए थे। That brought the nearly bankrupt nation back from the edge, जो एक बैंकरप्ट नेशन को बहुत ही किनारे पर ले गया। It was the beginning of the privatization. तो इस वजह से क्या रहा कि तभी से प्राइवेटाइजेशन की शुरुआत हुई, प्राइवेटाइजेशन और लिबरलाइजेशन की शुरुआत in India. That we have just learned, जो हमने अभी पहले पढ़ा है, ठीक है। तो hence modernisation of industries was a major highlight of the eighth plan. तो इंडस्ट्रीज की का मॉडर्नाइजेशन होना क्या रहा, अर्थ प्लान का मेजर हाईलाइट था, यानी कि एक मेन कॉन्सेप्ट रहा। अंडर दिस प्लान, इस प्लान में क्या था, the gradual opening of the Indian economy, Indian economy का धीरे धीरे ओपन होना, was undertaken correct the burgeoning deficit and foreign debt, और विदेशी कर्ज भी भारत पर बहुत था। मीनवाइल उसी बीच क्या था, India became a member of the World Trade Organization on first January 1995। तो फर्स्ट जनवरी 95 को इंडिया डब्ल्यू टी ओ का मेंबर भी बना। This plan can be termed as Rao and Manmohan model of economic development. तो इस प्लान को राव और मनमोहन का इकोनॉमिक मॉडल भी कहा जाता था। कौन सा प्लान? अर्थ प्लान। तो इस प्लान में देखिए क्या क्या इंप्रूवमेंट हो गया। Average annual growth of 6.78% against 5.6% was achieved. तो 5.6% से हमने 6.78% एनुअल ग्रोथ, ग्रोथ अचीव कर ली। अब आगे देखते हैं नीति नाइन्थ फाइव ईयर प्लान। देखिए 97 से 2002 तक गया ninth five year plan. The ninth five year plan India runs through the period from 97 to 2002 with the main aim. तो नाइन्थ फाइव ईयर प्लान का मेन एम क्या था? अटेनिंग ऑब्जेक्टिव लाइक, कौन से उद्देश्य को पूरा करना, स्पीडी इंडस्ट्रियलाइजेशन, बहुत तेजी से इंडस्ट्रियलाइजेशन के टारगेट को पूरा करना, human develop, human development target था, फुल स्केल एम्प्लॉयमेंट, पूर्ण रोजगार, पॉवर्टी रिडक्शन, बेरोजगार गरीबी दूर करना, self reliance on domestic resources, domestic resources में हम सेल्फ रिलायंस बने, ये target ninth five year plan का था। अब यहाँ पर ग्रोथ क्या रही? The growth rate was 5.35% in percentage point lower than the target GDP growth 6.5%। तो जीडीपी ग्रोथ का जो टारगेट था 6.5%, उससे हमारी ग्रोथ कम रही थी। अब देखते हैं टेंथ फाइव ईयर प्लान में 2010 से 2 से 7 के बीच रहा।
2002 से 7 के बीच रहने वाला टेंथ फाइव ईयर प्लान, इसमें 8% जीडीपी ग्रोथ पर ईयर अटेन करना टारगेट था। टारगेट था एट परसेंट, लेकिन अचीव नहीं हो पाई थी। Reduction of poverty ratio by 5% points by 2007, तो 2007 तक 5% पॉइंट्स पॉवर्टी रेशियो को कम करने का target. Providing gainful and high quality employment at least the addition to the labour force, तो लेबर फोर्स के लिए गेनफुल बहुत ही लाभदायक और अच्छी क्वालिटी का एम्प्लॉयमेंट कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा लेबर फोर्स को देना। Reduction in gender gaps, gender gap यानी कि जेंडर बायस जो डिस्क्रिमिनेशन होता है उसमें कमी लाना। Literacy and wage rates by least 50% by 2007, तो 2007 तक ये wage rates of 50% gender based discrimination कम करना था। 20 पॉइंट प्रोग्राम वाज इंट्रोड्यूस, 20 पॉइंट प्रोग्राम भी लॉन्च किए गए थे। अब ग्रोथ रेट 8% थी, अचीव्ड 7.8%, तो टारगेट 8 था लेकिन 8 पूरा नहीं कर पाए थे, लेकिन उसके करीब पहुँचे। तो अब इलेवेंथ प्लान में क्या रहा, 2007 से 12 के बीच इलेवेंथ प्लान का main motto income and poverty था। Accelerate GDP growth from 8% to 10%, तो 8 से 10% जीडीपी ग्रोथ को ले जाना। 10 and tenth plan in order to double और पर कैपिटा इनकम 2016-17, और पर कैपिटा इनकम को डबल करने का टारगेट था। Increase agriculture GDP rate 4% per year, तो broader spread of benefits, benefit को विस्तार करते हुए 4% पर ईयर अकेले जीडीपी का शेयर एग्रीकल्चर का होना चाहिए था। Create 70 million new work opportunities, तो 70 मिलियन नए वर्क अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करना। Reduce edu-, educated unemployment to below 5%, तो एजुकेटेड जो बेरोजगार हैं अनएम्प्लॉयमेंट उन्हें कम से कम 5% कमी लाना, यानी कि 5% लोगों को रोजगार जरूर दिया जाए। Raise real wage rate unskilled workers by 20%, तो रियल वेज रेट्स लगभग 20% और बढ़ाना। तो ओवरऑल देखिए कि टारगेट ग्रोथ रेट 8.4 था, लेकिन यहाँ भी 7.9 ग्रोथ रेट अचीव कर पाया था भारत। अब दूसरा है देखिए ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान 2012 और 17, ये हाल ही की बात है। तो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान 12-17 में document sought to achieve annual average economic growth 8.2%, down from 9% envisaged earlier in view of fragile global recovery. तो 8.2% ग्रोथ रेट अचीव की थी भारत ने 12-17 में। अब इस प्लान की मेन बात क्या रही, it achieved growth rate of 6.5 to 7%।
तो 6.5 से 7% अचीव कर पाए हम। दिसंबर 12 the government declared that five year plans would no longer work. तो दिसंबर 12 में गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर किया कि फाइव ईयर प्लान्स अब ज़्यादा वर्क नहीं करेंगे। So the twelfth five year plan is the last five year plan of India. तो ये ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान इंडिया का लास्ट फाइव ईयर प्लान था। अब फाइव ईयर प्लान यानी पंचवर्षीय जो योजना है वो अप्लाई नहीं होती है, अब केवल एक नीति आयोग वर्क करता है।